Hello नमस्ते गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel G B T G K by trick 99 YouTube channel में आप सभी का पुनः स्वागत है। चलिए दोस्तों, जैसा कि बहुत आ, सारे स्टूडेंट का क्वेरी रहता है कि न्यू वैकेंसी कब आएगी, और न्यू वैकेंसी से संबंधित जैसा कि ट्विटर कैंपेन 18 अप्रैल को चला था, लेकिन वो सक्सेस हमारे हिसाब से नहीं रहा, क्योंकि उसमें खुल करके बहुत सारे टीचर भाग नहीं लिए, नहीं आए। इनको, उनको ये डर था कि यदि हम खुल के इसमें आते हैं, स्टूडेंट के साथ होते हैं, तो हमारा कोर्स भी ना बिकेगा और हमारे ऊपर कार्रवाई भी की जाएगी। तो वही डर, एक ग्रुप चलता है उमंग स्टडी वाले भाई साहब का, सर का, उसमें टोटल मैक्सिमम लगभग चालीस पैंतालीस टीचर व्हाट्स उस ग्रुप में जुड़े हुए हैं व्हाट्सएप पे। तो उनमें ये मैसेज था, हम आपको नहीं दिखा सकते हैं आप, आप किसी भी रीजन से, हम भी जुड़े हुए हैं उस ग्रुप में, कि बहुत सारे टीचर अपना हवाला दिए कि हम इसमें नहीं जुड़ेंगे, हमको ये आदेश मिला है कि यदि हम इसमें जुड़ते हैं तो हम पर कार्रवाई की जाएगी। तो इसे में, ऐसे में स्टूडेंट को, टीचर को छोड़ देना चाहिए, टीचर को कोर्स बेचना ही बेचना है। और डायरेक्ट खुल के हम बोलता हूँ कि आज एमडी क्लासेस वाले सर ने, सत्यम सर ने यूट्यूब पे आया, लेकिन स्टूडेंट हित में बात ना करके उन्होंने अपने कोर्स पर ज़्यादा फोकस किया। चार सौ निन्यानवे में कोर्स बेचता है, बेचना है, चौबीस हज़ार स्टूडेंट ले चुके हैं, उनका ये कहना था। तो ये एक माइंड गेम है, आपको लगेगा कि हाँ चौबीस हज़ार स्टूडेंट ने लिया है, चलो हम भी ले लेते हैं। तो आपको सोचना है बिना कोर्स के भी एग्ज़ाम निकाला जा सकता है। सही समय सही चीज़ का इस्तेमाल करिए। यूट्यूब पे बहुत सारा कंटेंट ऐसे अवेलेबल है फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है, सौ परसेंट। आपने देखा होगा बड़े से बड़े टीचर के क्लास से रिजल्ट कितना होता है, मैक्सिमम आपने देखा होगा पचास से साठ स्टूडेंट, जबकि पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार, चौबीस हज़ार, पचास हज़ार स्टूडेंट इनरोल रहते हैं, एडमिशन लेते हैं, लेकिन पचास से साठ स्टूडेंट का रिजल्ट होता है। मान लीजिए सौ डेढ़ सौ का रिजल्ट हुआ, तो रिजल्ट उनका भी होता है जो सेल्फ स्टडी से करते हैं, यानी कि self study is the best study. आपको केवल सिलेबस जाननी है और आप तैयारी करिए सही से। चलिए अब हमें टीचर को छोड़ करके स्टूडेंट को एक साथ आना होगा और एक डेट डिसाइड करनी होगी फिजिकल प्रोटेस्ट के लिए, ठीक है। उससे पहले आपको ये बता दूं कि मैंने RTI लगा करके रेलवे मंत्रालय से और चेन्नई बोर्ड से भी मैसेज मांगा है एक रिपोर्ट, उसमें मैंने तीन सवाल रखा है, आप देख सकते हो तीन सवाल क्या है। मैंने आज 20 तारीख को यानी कि 20 अप्रैल 2023 को RTI डाला था, वो RTI रिसीव हो गया, document provided RTI request receive हो चुका है आज ही, ठीक है, रिक्वेस्ट रिसीव हो गया। मैंने उनसे पूछा था सबसे पहला सवाल कि how many vacant, how many vacant post are there in all RRB and RRC, यानी कि सभी RRB और आरआरसी में कितने सारे पोस्ट अभी खाली हैं एक्चुअल में।
जैसा इससे पहले उन्होंने बताया था कि इतने खाली है, इतने खाली है, लेकिन रियल मैंने पहले ये क्वेश्चन पूछा उनका, क्योंकि ये डाटा उनके पास अवेलेबल है, ठीक है। दूसरा नंबर मैंने पूछा कि when will be published a new notification, दूसरा number for upcoming vacancy in all RRB and RRC, यानी कि कब नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा, न्यू न्यू नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा जो वैकेंसी आने वाली है आरआरबी या आरआरसी के रिगार्डिंग, आरआरबी या आरआरसी से, यानी कि ग्रुप डी का भी मैंने पूछा है, ग्रुप बी का, ग्रुप सी का भी पूछा है, और ग्रुप बी जो भी है सारा मैं टोटल मैंने उनसे पूछा है। थर्ड नंबर में थोड़ा सा मिस्टेक उनको लिखने में हो गया है लग रहा है। आ, इसमें हाउ मेनी, हाउ थोड़ा सा ग्रामेटिकली, चलिए उससे कोई मतलब नहीं है। How many age relaxation will be for upcoming vacancy like A L P, tech, R P F, S I, E T C, यानी इनका मतलब ये हुआ कि यदि एज रिलैक्सेशन मिलेगा तो कितना एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा अपकमिंग वैकेंसी में, यानी कि वैकेंसी जो आने वाली है उसमें, लाइक मतलब ए एल पी टेक्नीशियन के हवाला मैंने दिया, R P F S I का दिया, ई टी सी दिया, यानी कि कितना एज में छूट दी जाएगी। ये 3 सवाल हमने आज पूछा है। पूछने का माध्यम ऑनलाइन था जिसमें 10 रुपया पे करना पड़ा है और ये रिसीव हो चुका है। इनका जवाब जब आएगा हम आप तक लेके आएंगे। तब तक इस वीडियो को यहीं रखते हैं। बस एक ही चीज़ रिक्वेस्ट करेंगे, यदि आप हमारे इस वीडियो को देखते हो तो सब्सक्राइब जरूर करें, ताकि हर नोटिफिकेशन या हर आपके हेल्प में, हर स्टूडेंट के हेल्प में हम जिस यूट्यूबर जुड़े रहते हैं आगे आ, आ, आते हैं। बस आपका एक फ़र्ज़ बनता है कि सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि उससे कुछ आपका जाने वाला नहीं है, ठीक है। और इस वीडियो को शेयर करिए ताकि बहुत सारे स्टूडेंट जुड़ सके और हम लोग एक डिसीजन ले सके कि किस हिसाब से क्या करना है। ट्विटर कैंपेन करना है, फिजिकल प्रोटेस्ट करना है, सोशल मीडिया पर करना है, टीचर का साथ, आ, साथ टीचर के को साथ लाना है, क्या करना है उस, उस हिसाब से डिसाइड कर पाएंगे। चलिए इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं। आशा करते हैं आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो लास्ट में किस करना है, लाइक करिए ज़रूर, सब्सक्राइब करिए और शेयर कर दीजिए किसी ग्रुप में। Thank you. जय हिंद, जय भारत।